जय हिंद साथियों, Vanshika all job Hindi channel में स्वागत है। साथियों, एक और वैकेंसी निकल के आई हुई है, जो कि ये वैकेंसी उत्तर प्रदेश पंचायत राज डिपार्टमेंट में निकली हुई है, जो कि पोस्ट पोस्ट जो निकला है पंचायत सहायक cum data entry operator DO की पोस्ट निकाली हुई है। साथियों, तो इस वीडियो में ये बताएंगे कि जो उत्तर प्रदेश पंचायत राज डिपार्टमेंट में जो वैकेंसी निकली है उसका ऑफलाइन फार्म भरने का डेट कब है और लास्ट डेट क्या है, एप्लीकेशन फ़ीस क्या मांगा गया है और एज लिमिट की भी बात बताएंगे। पूरा डिटेल इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो साथियों, तब तक के लिए अगर आप नए हैं तो Vanshika all job Hindi channel को सब्सक्राइब करिए, आल पे क्लिक करिए ताकि आने वाला जो भी वैकेंसी हो इस चैनल के माध्यम से आप लोग के पास पहुंचे। तो साथियों, आप लोग को शॉर्ट नोटिस जो है वो दिखाने जा रहा हूं और उसके बाद बता रहा हूं। इस वीडियो को बहुत ध्यान से देखिएगा और लास्ट तक देखिएगा, वीडियो को स्किप मत करिएगा, नहीं तो आप लोग को समझ नहीं आएगा। तो साथियों, बताने जा रहे हैं Uttar Pradesh Panchayat Raj department short detail of notification, यानी शॉर्ट नोटिस जो आया है वो आप लोग को, नोटिफिकेशन जो आया है वो आप लोग को बताने जा रहा हूँ। साथियों, इसमें इम्पोर्टेंट डेट जो है एप्लीकेशन बिगेन, यानी आप ऑफलाइन फार्म जो है अठारह पाँच दो हज़ार बाईस से स्टार्ट हो जाएगा, यानी अठारह मई 2022 से ये फार्म ऑफलाइन भरना स्टार्ट हो जाएगा। और साथियों, last date for apply offline का जो लास्ट डेट है तीन तीन छः दो हज़ार बाईस है। और साथियों, जो इस फार्म का, जो आप इस फार्म को भरेंगे उसके बाद मेरिट लिस्ट जो आएगी, यानी फाइनल सिलेक्शन लिस्ट जो आएगी सत दस से सत्रह जून 2022 तक आएगी। और साथियों, बताना चाहता हूँ एप्लीकेशन फ़ीस जो है जनरल, ओबीसी, एससी, एसटी यानी ऑल कैटेगरी के लिए कोई फीस नहीं रखा गया है। और साथियों, वीडियो को स्किप मत करिएगा, अंत तक देखिएगा तभी समझ आएगा। साथियों, UP Paychyat Sahayak Recruitment 2022 में जो निकाली हुई है एज लिमिट के बारे में बात करते हैं। मिनिमम एज 18 इयर्स, मैक्सिमम ईयर चा मैक्सिमम एज 40 इयर्स, यानी इस फार्म को जो ऑफलाइन भरा जाएगा पंचायत राज डिपार्टमेंट में 18 से 40 इयर्स के कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। और साथियों, उत्तर प्रदेश पंचायत सहायक में जो कम डीओ वैकेंसी डिटेल है, यानी जो वैकेंसी पूरा पोस्ट है, ऑल पोस्ट सत्ताईस सौ तिरासी पोस्ट निकला हुआ है। और साथियों, पोस्ट नेम बता दें जो कि पंचायत सहायक कम डाटा एंट्री ऑपरेटर डीओ, यानी ये पोस्ट का नाम है। और साथियों, एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करते हैं तो मस्ट प्लस बी ए। और साथियों, resident the same gram panchayat form where is appearing. और साथियों ध्यान से देखिएगा, टेन प्लस टू यानी intermediate exam any board in India, यानी आप लोग को बारहवीं बारहवीं कक्षा पास होना चाहिए, तभी इस बारहवीं यानी इंटरमीडिएट अगर आप लोग क्वालिफाई हैं तो इस फॉर्म को, ऑफलाइन फॉर्म को आप भर सकते हैं। और साथियों, आप लोग को बता दें कि ये जो जो वैकेंसी निकली हुई है ये अपने ही डिस्ट्रिक्ट यानी जो भी डिस्ट्रिक्ट के आप रहने वाले हैं, कुछ डिस्ट्रिक्ट के नाम हम बताएंगे, उसी से आप लोग समझ जाइएगा। जैसे साथियों, जैसे जो भी डिस्ट्रिक्ट निकली है तो उस डिस्ट्रिक्ट उसी डिस्ट्रिक्ट का आप रहने वाले होंगे, उसी डिस्ट्रिक्ट के कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। जैसे जो भी डिस्ट्रिक्ट पड़ेगी उसमें ब्लॉक पड़ेगा और ग्राम पंचायत पड़ेगा, तो उसी उसी डिस्ट्रिक्ट के वही कैंडिडेट सिर्फ अपने ही डिस्ट्रिक्ट में यानी अपने ही ब्लॉक का ग्राम पंचायत में इस फॉर्म को मतलब इस पोस्ट के लिए हकदार होंगे, यानी इस पोस्ट के लिए अवेलेबल होंगे, ठीक ना। तो उसके कुछ कुछ यानी ये तो पूरा डिटेल बताने जा रहा हूँ साथियों कि डिस्ट्रिक्ट जो है पूरा यूपी में जितनी भी डिस्ट्रिक्ट है सभी डिस्ट्रिक्ट के वैकेंसी निकली हुई है, यानी सभी डिस्ट्रिक्ट के कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। तो साथियों, कुछ डिस्ट्रिक्ट का नाम हम बताने जा रहे हैं, जैसे आगरा हो गया, अलीगढ़ हो गया, प्रयागराज हो गया, अम्बेडकर नगर हो गया, अम्बे अमेठी हो गया, औरैया, आजमगढ़, जितना डिस्ट्रिक्ट बता रहे हैं साथियों, जो भी इस डिस्ट्रिक्ट में ब्लॉक ग्राम पंचायत पड़ता है वो कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। जैसे आजमगढ़ हो गया, बागपत हो गया, बहराइच हो गया, बलिया हो गया, बलरामपुर हो गया, बाराबंकी हो गया, बरेली हो गया, बस्ती हो गया, बिजनौर हो गया, और साथियों बुलंदशहर हो गया, और साथियों चंदौली हो गया, देवरिया हो गया, इटावा हो गया, अयोध्या हो गया, फर्रुखाबाद, फिरोजाबाद, गाजियाबाद, गोरखपुर, हापुड़, औरैया, हाथरस, जलाव, झांसी, कन्नौज, कानपुर देहात, कानपुर नगर, वाराणसी, सुल्तानपुर। तो साथियों, बताना चाहता हूँ कि कुछ डिस्ट्रिक्ट का नाम बताया हूँ, यानी यूपी में पूरे डिस्ट्रिक्ट का ये निकला हुआ है। तो अपने ही डिस्ट्रिक्ट में वह कैंडिडेट ऑफलाइन फार्म को यानी भर के और जो आप लोग का डेट बताया हूँ उस डे उस डेट तक आप लोग यानी अठारह पाँच दो हज़ार बाईस से शुरू हो जाएगा, यानी अठारह मई से आप लोग का ऑफलाइन फार्म भरना स्टार्ट हो जाएगा। और साथियों, तीन छः यानी तीन जून दो हज़ार बाईस को लास्ट डेट रहेगा। तो साथियों, जो कैंडिडेट जिस ज़िला से बिलोंग करते हैं अपने ही ब्लॉक में अपने ही यूथ में वो भरेंगे, यानी अदर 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 डिस्ट्रिक्ट के नहीं भरेंगे। और साथियों, Vanshika all job Hindi channel को सब्सक्राइब करिए और लाइक करिए ताकि आने वाला जो भी वैकेंसी हो इस चैनल के माध्यम से आप लोग को पता चले। जय हिंद साथियों।